नमस्कार, आप देख रहे हैं The News15. हमारे साथ में है प्रख्यात समाज सेविका medha patkar जी और किसान नेता dr sunilam जी। इनका एक अभियान है नफरत छोड़ो भारत जोड़ो, उसके बारे में बात करेंगे। मेधा जी, क्या अभियान है इसके बारे में बताइए।
देखिए, आज देश में जो पूरी स्थिति है, एक बाजू अर्थव्यवस्था कोलैप्स हो रही है, बाजू लोग महंगाई बेरोजगारी भुगत रहे हैं और तमाम प्रश्न शिक्षा, स्वास्थ्य और सब होते हुए एक नफरत फैलाकर, विभाजन लाकर, जन आंदोलनों को बदनाम और दमनकार की तरीके से ख़त्म करने की साजिश चलाकर जो कोशिशें हो रही है, उसके बीच में हम लोगों को लगा है कि अमृत महोत्सव केवल मनाना आज़ादी का ये काफ़ी नहीं है। हमें आज़ादी चाहिए सर्वधर्म समभाव, समता, न्याय जैसे मूल्यों के साथ, और इसीलिए जो नफ़रत फैलाने की कोशिशें हैं उसके खिलाफ नफ़रत छोड़ने का ऐलान समाज के हर समुदाय तक हमको ले जाना है। ये चुनावी राजनीतिक अभियान नहीं है, ये सामाजिक संगठनों ने, जन आंदोलनों ने शुरू किया हुआ अभियान रहा है। और उसके तहत पहला कार्यक्रम हमारा है कि हम लोग संविधान और जनतंत्र बचाने के लिए भी और नफरत से छुड़वाने के लिए समाज के बीच जाएंगे। तो 2 अक्टूबर से 26 नवंबर जो संविधान दिवस होता है, उसके बीच में हम लोग जिले जिले में 75 किलोमीटर की यात्रा करना चाहते हैं। अब 75 तो अमृत संख्या हो गई है, लेकिन उनमें, उन दौरान हम लोग चाहते हैं कि करीबन देश के 500 जिले में इस प्रकार की यात्रा हो जो कि लोगों के बीच में आज की सच्चाई भी रखे पर नफरत छोड़ने का ऐलान करे। और उसके बाद हम लोग जाएंगे।
मेधा जी, कौन लोग हैं जो नफरत फैला रहे हैं?
आज के राजनेताओं में सांप्रदायिक पार्टियां जो हैं, जिन्होंने तिरंगा का भी 52 साल तक विरोध किया था, वही तो हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, हिंसा करवा रहे हैं। और ये हिंसा के खिलाफ हम अहिंसा और अन्याय अत्याचार के खिलाफ हम न्याय और सदाचार की मांग कर रहे हैं।
dr sunilam, क्या है आपका नफरत छोड़ो और भारत जोड़ो अभियान?
देखिए, medha patkar जी ने आपको पूरा बता दिया है, बस मैं इतना जोड़ना चाहूँगा कि 9 अगस्त को जो भारत छोड़ो आंदोलन का 80 वर्ष हुए थे और उसको लेकर के डॉक्टर जी जी पारिख हैं जो अंठानवे वर्ष के हैं, समाजवादी गांधीवादी नेता हैं, और उनके साथ में जो तुषार गांधी हैं, प्रपौत्र हैं गांधी जी के, उनको लेकर के, और उस समय जो है मेधा जी और हिमांशु कुमार जी, सब लोगों ने जो मुंबई के जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं, सब लोगों ने मिलकर के एक यात्रा हर साल निकाली जाती है, तो वो अगस्त क्रांति मैदान तक निकाली थी और उसके बाद में एक कार्यक्रम हुआ था। वहाँ पर ये तय हुआ कि इस समय देश का जो सबसे महत्वपूर्ण एजेंडा है वो नफ़रत को ख़त्म करने का है, घृणा को ख़त्म करने का है। हमने इस देश का विभाजन देखा है, हमने 50 लाख लोगों की जो है मौतें देखी हैं या घायल होते हुए देखा है, अरबों रुपए की संपत्ति नष्ट होते हुए देखी है। अब कुछ लोग ऐसे हैं कि जो कहते हैं कि हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे और वो लोग एक बार फिर से इस देश का विभाजन करना चाहते हैं और राजनीति के नाम पर वो केवल और केवल हिंदू मुसलमान और भारत और पाकिस्तान वो करते हैं। लेकिन जो लोग जल जंगल ज़मीन की लूट के ख़िलाफ़ में, जो लोग महंगाई और बेरोजगारी के ख़िलाफ़ में लगातार संघर्ष कर रहे हैं, उन सभी जन संगठनों ने ये तय किया कि हम देश के संपूर्ण विपक्ष को साथ लेकर के हम इस जो मुद्दे हैं, इन मुद्दों को लेकर के हम लोगों के बीच में जाएंगे और हम लोगों को ये समझाने की कोशिश करेंगे कि जो गोदी मीडिया के द्वारा जो प्रचार प्रसार किया जा रहा है, एक पार्टी के ट्रॉलर्स के द्वारा जो काम पूरा किया जा रहा है, उसके अंदर वो ना फंसें। ये देश तभी आगे बढ़ेगा जब इस देश के अंदर शांति होगी। शांति तभी होगी जब हिंदू और मुसलमान या जो है इस देश के समाज के सभी तबके मिलजुल करके रहेंगे।
dr sunilam,
तो हम इस समाज से जो समाज में तनाव है वो ख़त्म करना चाहते हैं, हम समाज में शांति लाना चाहते हैं, हम प्यार का मोहब्बत का संदेश जो है हम देना चाहते हैं और इसीलिए ये नफ़रत छोड़ो भारत जोड़ो यात्रा की जा रही है। जी
dr sunilam, आपका कार्यक्रम क्या है और इसमें मुख्य रूप से कौन-कौन लोग हैं?
देखिए, इसमें अभी तक 50 जन संगठन इसके अंदर शामिल हैं। इसमें 9 अगस्त की जो मीटिंग हुई और उसके बाद में 19 तारीख की मीटिंग हुई, उसके बाद में कई जूम्स में मीटिंग हुई, तो इसमें इस देश के अंदर आप जो भी सामाजिक कार्यकर्ताओं को आप जानते हैं, देखते हैं, वो सभी इसके अंदर आपको शामिल दिखलाई पड़ेंगे। हम किसी पार्टी के साथ में जुड़ कर के ये यात्रा नहीं कर रहे हैं, हम संपूर्ण विपक्ष को आमंत्रित कर रहे हैं कि वो हमारे साथ में नफ़रत छोड़ो और भारत जोड़ो अभियान में वो शामिल हों और सबको निमंत्रण दिया जा रहा है। अलग-अलग स्तर के ऊपर सबसे संपर्क किया जा रहा है, लेकिन मूल तौर पर ये जो नागरिक समाज हम जिसको कहते हैं, ये उसकी पहल है और इसको बहुत अच्छा सहयोग और समर्थन मिल रहा है। जिन लोगों ने पहले भी इस कम्युनलिज्म के सवाल को लेकर सांप्रदायिकता के खिलाफ में जिन लोगों ने यात्राएं इस देश के अंदर निकाली हैं, इस देश के अंदर बहुत काम किया है, वो सब लोग इसके साथ में जुड़ रहे हैं, वो भी जुड़ रहे हैं और उनके संगठन भी जुड़ रहे हैं। और हम ये अपील करना चाहते हैं आपके इस चैनल के माध्यम से कि इस देश के अंदर जो भी इस देश को चाहने वाले लोग हैं, जो इस देश के अंदर लोकतंत्र चाहते हैं, जो लोग संविधान का राज चाहते हैं, जो इस देश को बचाना चाहते हैं, उन्हें इस यात्रा का, ये जो हमारा इस अभियान का उन्हें स्वागत करने का काम करना चाहिए, समर्थन करने का काम करना चाहिए, इसमें भागीदारी करने का काम करना चाहिए। यही हम अपील करना चाहते हैं।
तो हमारे साथ dr sunilam और medha patkar जी और जनहित के को लेकर जो लोग भी कार्यक्रम चलाएंगे हम उन्हें प्रमुखता से दिखाएंगे। नमस्कार।